नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Indian farmer में। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि कैची मेथड बंधाई क्या होती है। मैं हमेशा वीडियो में कहता रहता हूं दोस्तों, बॉक्स टाइप बंधाई, कैची टाइप बंधाई। तो आज खास करके हम यहाँ पे टोमेटो के प्लॉट पे यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही बड़ा प्लॉट है, लगभग एक एकड़ का प्लॉट है। और डिटेल में यहाँ देखेंगे कि कैंची को कैसे बांधा गया है, तार कौन सी यूज़ की गई है, साइड में क्या ठोका गया है और बांस कितना लगता है और ख़र्चा कितना आता है और ये मेथड सही क्यों है आगे बरसात को लेके और बरसात के सीज़न में ये क्यों अच्छी होती है। तो दोस्तों आज के वीडियो पूरा अंत तक देखिए और चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए ये दस सत्तावन टोमेटो की वैरायटी है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से ग्रो हुई है। और ये प्लांटेशन जो है मार्च का है, अभी अप्रैल का महीना चल रहा है तो एक डेढ़ महीने का हो चुका है और इसकी बंधाई भी हो चुकी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैंची मेथड जो आज हम बात करने वाले हैं, तो यहाँ पे देखिए ये कैंची है, ये देख रहे हैं आप सामने, और यहाँ पे चौदह गेज का तार यूज़ हुआ है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। अगर टोमेटो है दोस्तों और टोमेटो में आप सीधा एक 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 बाँस लगाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिंगल सिंगल बाँस है। अगर ऐसे बाँस आप लगाते हैं और टोमेटो करते हैं तो दिक्कत क्या रहती है कि गर्मियों के दिनों के बाद बहुत तेज़ हवा चलती है। जब हवा चलने लगती है तो ये ऐसे गिर जाता है इस तरफ और इस तरफ। इसके लिए इसको सपोर्ट चाहिए, तो और कोई चीज़ से तो आप दे नहीं सकते, इसके लिए ऐसे कैंची लगाना पड़ता है इसको। और टोमेटो में खास करके ये कैंची मेथड यूज़ की जाती है। और कैंची दोस्तों मारने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा डिटेल में, मतलब कि देखिए यहाँ पे जो तार यूज़ होता है टोमेटो के लिए चौदह गेज बारह गेज का आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो इसमें बाँस लगता है दोस्तों, बाँस को बहुत बड़ा बड़ा बाँस चाहिए टोमेटो में, आठ फीट का नौ फीट का, क्योंकि ज़मीन के अंदर ज़्यादा जाना चाहिए और ये टाइट रहना चाहिए, हिलना नहीं चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देखिए एकदम टाइट है, बहुत हिलाने पे ये हिल रहा है, इस तरीके से चाहिए। और टोमेटो में जो ये कैची मेथड करते हैं इसको कम से कम डेढ़ हज़ार सोलह सत्रह सौ बाँस लगते हैं। और ऐसे सिंगल सिंगल आप लगाएंगे तो सात सौ आठ सौ बाँस में हो जाता है। लेकिन सिंगल सिंगल कौन से फसलों में चलता है, जैसे कि शिमला मिर्च हुआ, उसके बाद तोरई हुआ, इसमें सिंगल बाँस चल जाता है, उसमें कैंची की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि वज़न नहीं होता है। हर दस पंद्रह पौधे पे हम लोग क्या करते हैं कि सिंगल सिंगल रस्सी लगा देते हैं। लेकिन टोमेटो में क्या होता है कि वज़न बहुत होता है। अगर आप दो सौ ढाई सौ फीट की एक लंबी में तार लगा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा वेट हो जाता है। तो वेट क्योंकि भरा भरा टोमेटो रहता है तो वो लोड हो जाता है तार पे, और तार कभी-कभी टूट भी जाती है, तो इसीलिए आप तार भी अच्छा यूज़ कीजिए। और उसके साथ साथ ये देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे टोटल डेढ़ हज़ार के आसपास एक एकड़ में बाँस हुए। तो करना क्या है कि आपको पहले एक बाँस सीधा लगाना है और एक कैंची मारना है। यहाँ पे ऐसे देखिए, और कैंची मारते समय ध्यान क्या देना है, क्रॉस कैंची लेना है और मल्चिंग पेपर के ज़्यादा बाहर नहीं जाने देना। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मल्चिंग पेपर के ज़्यादा कैंची बाहर आ गई तो चलने में बीच में दिक्कत हो जाएगी, स्प्रे नहीं कर पाएंगे, जो खरपतवार है ये उसको मारने के लिए दिक्कत हो जाएगा। तो इस टाइप से कैंची मारिए, मल्चिंग पेपर पे रखिए, और इसको जो तार का राउंड है ये देखिए यहाँ पे, ये अच्छे से देना है जो यहाँ पे दिया गया है, तो ये बहुत ज़रूरी है। इसको अगर सही से नहीं दिया तो यहाँ पे ये बाँस कायदे से पकड़ेगा नहीं।
और इससे मारने सबसे अच्छा फ़ायदा क्या हुआ कि ये इधर नहीं गिरेगा। ये देखिए, अगर मान लीजिए टोमेटो का पौधा उस साइड में गिर रहा है तो ये जाएगा नहीं, ये देखिए पूरा पकड़े हुआ है इधर से और इधर से। और एक बार सीधा खड़ा करना है यहाँ पे, ये देखिए एक कैंची फिर सीधा, एक कैंची एक सीधा, एक कैंची और एक सीधा। और ये कितने पौधे पे है, दो चार छः, छः छः पौधे पे एक एक बाँस ऐसे आना ही चाहिए। छः पौधे पे सीधा बाँस, छः पौधे पे कैंची, छः पौधे पे सीधा बाँस। ये दोस्तों गर्मियों में करना है। और बरसात में जैसे कि जुलाई अगस्त में जो प्लांटेशन करते हैं उसके लिए अगर और पास रहेगा तो और बेहतर रहेगा दोस्तों। लेकिन कैंची मेथड में आपका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि जो मई में अप्रैल में प्लांटेशन करता है उसका जून में हार्वेस्टिंग आता है और जून के पहले बरसात चालू होती है, उस टाइम पे हवा भी बहुत तेज़ हो जाती है। तो जब हवा तेज़ हो जाती है तो पूरा प्लॉट पूरा हिलने लगता है और वहाँ पर गिर जाता है पूरा टोमेटो। वहाँ पर आपका बहुत बड़ा नुकसान होता है केवल बंधाई की वजह से। और जिस टाइप की ये फसल है टोमेटो, इसको बिना बंधाई के कोई मज़ा ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखिए कितना अच्छे से बंधाई किया गया है। अभी एक एक रस्सी बांधी गई है, लेकिन टोमेटो में एक रस्सी से कुछ नहीं होगा, कम से कम चार पाँच छः रस्सियाँ इसमें बांधनी पड़ती है इस तरीके से ये, और पूरा पैक करना पड़ता है। और गर्मियों का प्लांटेशन यहाँ पे देखिए बहुत दूर दूर हुआ है, और दूर दूर करना ही चाहिए। अगर पास पास करते हैं तो गर्मियों में फसल की ग्रोथ नहीं होती और दिक्कतें करने लगती हैं। और दोस्तों कैंची मेथड में सबसे खास बात यह है कि जहाँ पे आखिरी का हम लोग एंड कर रहे हैं दोनों साइड का, वहाँ पे आपको बत्तीस एम एम का बड़ा सरिया लेना पड़ेगा और उसको कम से कम दो फीट नीचे डालना पड़ेगा, क्योंकि टोमेटो का वेट बहुत रहता है। अगर ऐसे नहीं करेंगे तो दोनों साइड से तार उखड़ के आ जाएगी लोड से और फिर से आपका प्लॉट गिर जाएगा, तो वो भी दिक्कतें आ सकती हैं। उसके बाद जो आप खड़ा बाँस लगा रहे हैं उसको ऐसे बाइंडिंग करना है। ये देखिए यहाँ पे जो किया गया है लोहे के तार से, ये बाइंडिंग करना बहुत ज़रूरी है। आप अगर इसको नहीं करते हैं तो फिर दिक्कत करने लगेगा आपको। और टोमेटो आप लगा रहे हैं तो आपको ऐसे करना है। और बॉक्स मेथड एक रहता है, लेकिन टोमेटो को बॉक्स नहीं करना चाहिए, क्योंकि बॉक्स वो भी ऐसे खड़े में रहता है। अगर आप कैची करेंगे तभी सेफ रहेगा, क्योंकि ये डंडी जो है इधर नहीं गिरेगी और इधर नहीं गिरेगी। ये एक खड़ा हम लोगों ने इसलिए लगाया है क्योंकि बहुत है, अगर हर कैंची लगाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन वहाँ पे खर्चा बढ़ जाएगा। लेकिन एक आड़ एक करेंगे ऐसे, ये देखिए ये दिख रहा है आपको सीधा सीधा, वो उसको पकड़ा है, इधर एक कैंची पकड़ा और बीच में हम लोग खड़ा बाँस लगाया है। और बीच में ये गैप छः छः पौधे पे होने की वजह से गैप कम है और ये नीचे नहीं झुकता। ये देखिए इतने इसमें टाइटनेस बहुत ज़्यादा आ जाता है, ये देख सकते हैं। अगर खर्चे की बात करें तो एक एकड़ में आपको 100 से 120 किलो तार लगेगा। तार का खर्चा अगर सौ रुपये से पकड़े तो दस हज़ार रुपये हो जाएगा, लेकिन तार आप कम से कम सात आठ साल तक चला सकते हैं अगर अच्छे से इसको निकाल के रखें। उसके बाद ये बाँस जो है डेढ़ हज़ार बाँस यहाँ पे लगा है। अगर तीस रुपये से बाँस पकड़े तो देख सकते हैं आप, एक हज़ार बाँस का तीस हज़ार हुआ, ऊपर का पंद्रह, पैंतालीस हज़ार हुआ। लगभग आपको पचपन हज़ार के आसपास खर्चा हो जाएगा। लेकिन आप इसको छः सात साल दोनों चला सकते हैं, चार पाँच साल बाँस चलेगा, सात आठ साल तार चलेगा, तो उतना आराम से चल जाएगा। तो हर साल आपको एक बार ये पूंजी लेना पड़ेगा, आप हर साल इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोनों साइड में सरिया लगता है, वो आपको बनवा के लेना पड़ेगा, उसमें चार पाँच हज़ार एक बार ही खर्चा हो जाएगा।
उसके बाद लेबर कॉस्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पे आपको सात से आठ जेंट्स दो दिन काम करेंगे, उतना आराम से लग जाएगा। तो टोटली आपका फर्स्ट ईयर में साठ से पैंसठ हज़ार खर्चा हो जाएगा, लेकिन उसके अगले साल से आपको केवल लेबर कॉस्ट आएगा, क्योंकि आपका एक बार ये पूंजी बन गया तो बन गया। तो दोस्तों इस तरीके से ये कैची मेथड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है टोमेटो के फसल में, खास करके हमारे यहाँ तो सभी लोग करते हैं, जो लोग करते नहीं उन्होंने लोगों ने भुगता है, क्योंकि मैंने देखा भी है बरसात के दिनों में प्लॉट पूरा सपाट हो जाता है। तो ये आपको अगर कैची मेथड आपको समझ में आया हो तो कमेंट में ज़रूर बताइए मुझे, और क्या आपका इसके बारे में ख्याल है वो भी बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ दोस्तों। तब तक करते रहिए मेहनत, क्योंकि wawar तो पावर है। धन्यवाद।